जय हिंद दोस्तों, अगर यदि आप Indian Army GK की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता होगा फिजिकल के बाद जो है रिटन टेस्ट भी इसमें देना होता है, जिसमें से 50 प्रश्न रहते हैं और उसमें से जो है gk के आपका 15 प्रश्न रहते हैं। तो अगर यदि आप gk पढ़ रहे हैं तो देखते हैं कितने लोग 15 में से 8 का आंसर सही कर पाते हैं, आपका ये टारगेट है, ठीक है। अगर यदि आप 8 का आंसर सही कर पाते हैं तो आपका तैयारी ठीक है, नहीं तो आपको थोड़ा सा और मेहनत करने की ज़रूरत है ताकि आपका फिजिकल जो मेहनत है, फिजिकल की जो मेहनत होगी वो बर्बाद ना हो जाए, क्योंकि फिजिकल देने के बाद जो है रिटन टेस्ट का रोल बहुत कम होता है। हालांकि इसको पास करना जो है ज़रूरी होता है, नहीं पास कर पाते हैं तो आपका सोचिए कि आप उसका सिलेक्शन उसमें आपका नहीं हो पाएगा। और ये वीडियो नंबर हमारा जो है Indian Army GK का वीडियो नंबर 13 है। अभी तक आपने 12 वीडियो तक नहीं देखा है तो वो भी आप देख लीजिएगा, क्योंकि सारे प्रश्न सेलेक्टेड इसमें लिए जाते हैं, ठीक है। और अगर यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पहला प्रश्न देखिए हमारा क्या है, दिल्ली में किस मुगल शासक द्वारा जामा मस्जिद का निर्माण करवाया गया था? तो दिल्ली में कौन सा मुगल शासक था जिसके द्वारा जामा मस्जिद, जो अभी भी फेमस है, ठीक है ना, तो जामा मस्जिद का निर्माण करवाया गया था। राइट आंसर ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा, शाहजहां के द्वारा। शाहजहां ने दिल्ली में जामा मस्जिद का निर्माण करवाया था। यहाँ पर आपका अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा अंग्रेजी समाचार पत्र नहीं है? और ये आंसर वही लोग कर पाएंगे जो समाचार पत्र देखे, देखते होंगे, न्यूज़ पेपर देखते होंगे। हालांकि आजकल तो कोई लोग तो देखते नहीं है, सारा कुछ न्यूज़ जो है मोबाइल पर आ जाता है, ठीक है। तो ये प्रश्न जो है हम लोग इसके लिए ऑप्शन आपको हम बता देते हैं कि कौन सा समाचार पत्र जो है अंग्रेजी में नहीं छपता है। पहला ऑप्शन आपका the Indian Express, option B है आपका the Hindustan Times, option C है आपका द टाइम्स ऑफ इंडिया, या फिर ऑप्शन डी है आपका नव भारत टाइम्स। तो यहाँ पर देखिए टाइम्स वगैरह सब कुछ लगा हुआ, लग तो रहा है कि सब कुछ ही सब जो है यहाँ पे इंग्लिश जो है इंग्लिश लेटर में ही आता है, लेकिन नहीं, यहाँ पर एक आंसर ऐसा है ऑप्शन डी नव भारत टाइम्स, जो समाचार पत्र अंग्रेजी पत्र ये नहीं है, ठीक है। नव भारत टाइम्स जो है ये अंग्रेजी में नहीं छपता है। चलिए यहाँ पर आपका जो अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न आपका है, निम्न में से किसको पहले ऑल इंडिया वार मेमोरियल के नाम से जाना जाता था? क्या जाना जाता था? All India memorial, all India war memorial के नाम से जाना जाता था। ऑप्शन है तीन मूर्ति भवन को, या फिर लुटियंस जोन को, संसद भवन को, या फिर इंडिया गेट को। राइट आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ, इंडिया गेट को जो है इसके पहले all India, all India war memorial के नाम से जाना जाता था। यहाँ पर आपका अगला प्रश्न है, ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में तराइन का युद्ध मोहम्मद गौरी और किसके बीच में हुआ था? तो यहाँ पे दो प्रश्न आपको याद करना होगा कि तराइन का जो युद्ध हुआ था ये कब हुआ था, ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में। दूसरा प्रश्न ये रहेगा कि एक तो मोहम्मद गौरी था और दूसरा कौन था जिसके बीच में ये लड़ाई हुई थी। तो राइट आंसर आपका चला जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ, ठीक है, पृथ्वीराज चौहान के साथ। मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच जो हुआ था तराइन का जो युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, वो हुआ था।
अगला प्रश्न यहाँ पर देखिए आपका परमाणु ऊर्जा आयोग, ठीक है, परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन जो है किस वर्ष में हुआ था? राइट आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ, 1948 ईस्वी में परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन हुआ था। यहाँ पर आपका अगला प्रश्न छः नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सागर बिना तट तट के है? ठीक है, सागर जो है बिना तट के है, कौन सा इसका राइट आंसर चला जाएगा? राइट आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ, सारगसो सागर जो है इसमें कोई तट है ही नहीं, ठीक है, तो राइट आंसर ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा। अगला प्रश्न आपका जो है, कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है? तो नदी है और भूमध्य रेखा को कितना बार पार करती है? दो बार पार करती है, कौन सा नदी है? तो राइट आंसर इसका चला जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ, कोंगो, या फिर कहीं कहीं आपको यहाँ पे कांगो भी लिखा हुआ मिल सकता है, ठीक है, तो राइट आंसर ऑप्शन सी है, कोंगो नदी जो है भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है, दो बार काटती है। शक संवत जो है <clears throat> शक संवत जो है इसका प्रथम मास जो है कौन सा है? तो देखिए भारत में जो है लगभग जो यहाँ पे शक संवत ही चलता है, हालांकि अभी जनवरी फरवरी आ गया, लेकिन शक संवत के हिसाब से यदि प्रथम मास की बात किया जाए, प्रथम महीना की बात किया जाए, तो इसका सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा चैत्र, ठीक है, ये चैत्र मास जो है शक संवत के हिसाब से पहला महीना है। चलिए यहाँ पर अब हम लोग अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या है, भारत के संविधान का विचार सर्वप्रथम किसके द्वारा दिया गया था? यानी कि भारत में भी जो हमारा संविधान है जिसका निर्माण किया गया, उसका सबसे विचार, उसके सबसे पहले विचार जो है किसके मन में आया कि भारत का एक संविधान होना चाहिए, ठीक है, तो राइट आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ, एम एन रॉय के साथ। ये जो एम एन रॉय थे इन्होंने सबसे पहले बताया कि एक संविधान का जो है निर्माण का इनके मन में विचार आया था। राइट आंसर ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा। अगला प्रश्न जो आपका है, अरब सागर में गिरने वाली नदी निम्न में से कौन सी है? तो कौन सी नदी जो है सीधा जाकर के अरब सागर में गिरती है? सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, माही नदी। ये माही नदी जो है अरब सागर में गिरने वाली नदी है। यहाँ पर आपका अगला प्रश्न जो है, जवाहर सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो देखिए जवाहर सागर बांध जो है ये कौन सी नदी पर स्थित है? सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चंबल नदी पर, ठीक है, चंबल नदी पर जो है जवाहर सागर बांध स्थित है। चलिए अगला प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। देखिए भारतीय संविधान के निर्माता किसे कहा जाता है या फिर कौन है? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो है यहाँ पर भारतीय संविधान के निर्माता कहा जाता है। और भारतीय संविधान का जो निर्माण का जो ख्याल सबसे पहले किसके मन में आया था, उसका राइट आंसर क्या था? एम एन रॉय था, ठीक है। तो ये दोनों प्रश्न आपको आदर में याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न आपका है, गणतंत्र दिवस जो है कब मनाया जाता है? हालांकि सबको इसका आंसर पता होगा, लेकिन नहीं पता है तो आंसर देख लीजिए। 26 जनवरी को जो है प्रत्येक वर्ष जो है गणतंत्र दिवस के रूप में हम लोग मनाते हैं। और 15 अगस्त को कौन सा दिवस हम लोग मनाते हैं? तो 15 अगस्त को हम लोग मनाते हैं स्वतंत्र दिवस, ठीक है। 2 अक्टूबर को गांधी जयंती हम लोग मनाते हैं।
चलिए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, हमारा राष्ट्रीय चिन्ह जो है, हमारा राष्ट्रीय चिन्ह जो है ये कहाँ से लिया गया है? राष्ट्रीय चिन्ह कहने का मतलब है कि जो आप कॉइन पे या फिर जो हमारा नोट पे छपा हुआ रहता है अशोक स्तंभ वाला, ठीक है ना, तो वो जो है कहाँ से लिया गया था? तो हमारा राष्ट्रीय चिन्ह जो है वो लिया गया है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा, सारनाथ में स्थित अशोक स्तंभ से, ठीक है। राइट आंसर कहाँ पर चला जाएगा? अगर यदि आप ऑप्शन बी कर रहे हैं तो आप बिल्कुल सही है। और इस वीडियो में आपको हमने बताया था कि अगर यदि आप ओवरऑल कितने प्रश्न का आंसर सही कर पाते हैं तो उसका भी कमेंट आपको हमारे कमेंट बॉक्स में आकर के करना है, ठीक है। और इस वीडियो में हम लोग एक आपके लिए एक प्रश्न भी लाया है, ठीक है, तो उसका भी आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जाकर के करना है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि होली जो है कब मनाई जाती है। तो यहाँ पे आपको शक संवत के बारे में भी आपने देखा, तो शक संवत के हिसाब से ही प्रश्न पूछा जाता है भारत में यदि आप रहते हैं तो, क्योंकि इसमें से बहुत सारे पर्व जो है शक संवत के हिसाब से ही मनाया जाता है, जनवरी फरवरी के हिसाब से नहीं मनाया जाता है। और यहाँ पर हम लोगों का जो प्रश्न है कि होली जो है कब मनाई जाती है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, फागुन की जो है पूर्णिमा में यहाँ पे प्रत्येक वर्ष जो है होली मनाया जाता है, ठीक है। और आपके लिए यहाँ पे एक प्रश्न जो दिया गया है कि स्वर्णिम चतुर्भुज का संबंध जो है किस क्षेत्र से है? स्वर्णिम चतुर्भुज का संबंध किस क्षेत्र से है? ऑप्शन देख लीजिए, रेल योजना से, जल प्रबंधन से, सड़क योजना से, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको ये वीडियो का आंसर अभी ही करना है, ठीक है। तो आप इसका आंसर अभी कर दीजिए। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी कर लीजिएगा। तो आंसर जिन्होंने जिन्होंने नहीं किया है अभी कर लीजिए, देखते हैं कितने लोग इसका आंसर राइट जो है दे पाते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।